हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने channel PM plans and design में। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो आपका Plot Area क्या है, Builtup Area क्या है, Setback Area क्या है, Carpet Area क्या है और Super Builtup Area क्या है, आज उसी के बारे में हम जानने वाले हैं। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है ना, अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं, हम सभी जानते हैं लेकिन कंफ्यूज हो जाता है कि एक्चुअल में ये चीज़ क्या है। तो आज हम उस टॉपिक के ऊपर बात करने करेंगे। ठीक है, तो पहले देखते हैं आपका Plot Area क्या है। Plot Area अगर बोला जाए, मतलब आप अगर कहीं पे ज़मीन खरीद रहे हैं, जितना ज़मीन का एरिया है, आप मतलब जो ज़मीन खरीद रहे हैं, मतलब मान लीजिए आप 2000 स्क्वायर फीट का ज़मीन खरीद रहे हैं, तो वो हो गया Plot Area. मतलब यहाँ पे देख लीजिए आपका ज़मीन जो है इतना है, मतलब मान लीजिए 2000 स्क्वायर फीट। ठीक है, ये हो गया आपका Plot Area, जितना ज़मीन आप खरीद रहे हैं। लेकिन Builtup Area क्या होता है ना, जो ज़मीन के अंदर जो जगह है उसके अंदर आप कितने एरिया में अपना घर करेंगे वो होता है आपका Builtup Area. मान लीजिए आपका 2000 स्क्वायर फीट आपका Plot Area हो गया, लेकिन आपका 1500 स्क्वायर फीट जो उसके अंदर आप करेंगे वो है आपका Builtup Area. मतलब ये वाला पोर्शन जो घर हुआ है, ये वाला जितना भी हुआ है, ये हो गया 1500 स्क्वायर फीट मान लीजिए, इसको बोलते हैं Builtup Area. मतलब, मतलब कितने एरिया में आप आपका घर बनाएंगे वो है Builtup Area. उसको आप plinth area भी बोल सकते हैं। ठीक है, Plot Area हो गया, Builtup Area हो गया। अब बात करते हैं Setback Area क्या है। मतलब जो गवर्नमेंट जब बोलता है कि मतलब जब घर करना है उसके मतलब बगल से 3 फीट 4 फीट आप जगह छोड़ के करो। ठीक है, मतलब देख लीजिए ये आपका Plot Area हो गया, ये Builtup Area हो गया। जो जगह यहाँ पे आपका बच्चा, मान लीजिए ये 3 फीट है, मान लीजिए ये 4 फीट है, मान लीजिए ये 3 फीट है, तो ये जितना जगह बचा उसको बोलते हैं Setback Area. ठीक है, तो अगर कहा जाए Setback Area कैसे निकालना है, तो plot area minus builtup area आप अगर कर देंगे तो आपका मतलब plot area minus builtup area आप अगर कर देंगे तो आपका निकल जाएगा Setback Area.
थोड़ा हैंड राइटिंग इतना सही नहीं है, थोड़ा जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ इसलिए। तो हो गया आपका Setback Area. क्या क्या हो गया, मतलब plot area minus builtup area. ये एरिया से आप ये जितना घर बनाएंगे उस एरिया को माइनस कर देंगे तो आपका ये वाला पोर्शन Setback Area निकल जाएगा। अब बात करते हैं Carpet Area का, ठीक है। Carpet Area जो होता है वो है आपका builtup area minus area of wall. मतलब समझिए, Carpet Area मतलब ये हो गया आपका टोटल builtup area, इसमें से आप अगर वॉल जितना है उसको अगर माइनस कर देंगे, जो आया उसको बोलेंगे Carpet Area. मतलब समझ लीजिए आप उसको floor area भी बोल सकते हैं। देखिए वॉल माइनस कर देंगे तो पूरा आ जाएगा ना, ये वाला जितना है ये आपका floor area हो गया, ये floor area है, ये आपका floor area, ये जितना वॉल आप माइनस कर देंगे तो आपका वो आ जाएगा floor area, बोल सकते हैं Carpet Area, ठीक है। अभी बात करते हैं Super Builtup Area क्या है। ये तो सब हो गया, लेकिन Super Builtup Area क्या होता है उसके ऊपर बात करेंगे। Super Builtup Area होता है आपका, समझिए जैसे कि आ गया आपका स्विमिंग पूल हो गया, आपका लॉबी हो गया, आपका स्टेयरकेस हो गया, आपका हो गया मतलब आपका कुछ मतलब छोटा मोटा पार्क हो गया, लिफ्ट हो गया, तो उसको बोलते हैं builtup Area, ठीक है। Super sorry super builtup area. Super builtup area में क्या क्या ऐड होगा? Super Builtup Area में आपका जो ऐड होगा वो होगा, उसमें आपका Setback Area ऐड होगा, प्लस आपका builtup Area ऐड होगा, प्लस ट्वेंटी परसेंट आपका कॉमन एरिया भी, कॉमन एरिया आपका ट्वेंटी परसेंट ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ये था टोटल आपका जो है plot area, builtup area, setback area, carpet area, super builtup area, जितना आपका है, मतलब आई होप कि आप समझ गए होंगे। अगर आपका कुछ डाउट है तो कमेंट में बताइए, मैं फिर से आपको रिप्लाई करूंगा और क्या है उसको बताने की कोशिश करूंगा। तो तब तक चैनल को Subscribe कर दीजिए और bell icon को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे हम आपको इसी तरह का practical knowledge, plans, three D design, three D drawings, ये सब आपको मिलने वाला है इस चैनल पे। तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर दीजिए और bell icon को प्रेस कर दीजिए। और वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you all.